और मेरे फूडी कैसे हो आप लोग आज हम आपके लेके आएं भिंडी दो प्याजा की रेसिपी बनाएंगे इसको बिल्कुल ही रेस्टेंट वाले स्टाइल में और वह भी बिल्कुल इजी मेथर से तो आप इस वीडियो को पूरा एंट तक देखना और अगर आप इस वीड आप देख रही चीदी लेट गया स्टाटेड तो भिंडी दो प्याजा बनाने के लिए हमने या पे लिए बिंडी बारिक कटा हुआ प्याज रफ्ली चौड प्याज टोमेटो प्यूरी हरी मिल्च और लेसर नदरक का पेश्ट तो चलिए सबसे पहले हम भिंडी को बिंडी को में थोड़ा सा लंबा काटना है एक बिंडी के दो या तीन पीस ही करने है और फ्राइ करने के वाद वैसे थोड़ी सुकड़ी भी जाती है यह बिंडी को हमने 100% कुक नहीं करना 80-90% ही बस फ्राइब करना है ज्यादा हम इसको फ्राइब कर देगी तो तो आप देख सकते हो भिंडी हमारी फ्राइब हो चुकी है और रम इसको एक बॉल में निकाल लेंगे और हम इसी ओल में जो हमने रफली चौपड प्याज काटा था जो प्याज के स्लाइस निकाल दे उनको फ्राइब करेंगे और इनको भी ज्यादा फ्राइब करना बद करचा पन निकालना है और हां साती में ने अघ्री मिर्चे यार झाल दिया हैं तो इन दोनों गरें सांथ में फ्राइब कर लेते हैं तो इसके लिए मैंने यहापे करीब एक कर्ची ओयल लिया है और इसमें हम दालेंगे एक चमबा जीरा चुटकी भर अजवाइन गाइस भिंडी में अजवाइन का भी बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है तो यह भी आप जरूर दालना अब जीरा और अजवाइन को थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे थोड़ा इनका रंग चेंज होने देंगे उसके बाद इसमें हम दालेंगे लैसन अद्रक का पेश गाइस लैसन अद्रक का पेश भी हमने थोड़ा ही दालना है बहुत ही आदा श्ट्रॉंग फिलेवर नहीं आना चाहिए लेसन अद्रक का भिंडी में तो यह छोटी-छोटी चीजी हैं जिसका अपने दियान रखना है इसको भी हम थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे और अब हम इसमें दालेंगे अपने बारिक कटेवे प्याज और हम इसका एक अच्छा सा मसाला भून लेंगे तो गाइस प्याज हमारा भून चुका है अब देख सकते हैं बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन कलर इसमें आ गया है हमने बस इसे इतना ही भूनना है बहुत जादा जलाना नहीं है एकदम डार्क नहीं करना तो हम इसमें दालेंगे अपनी ट्रमाटो प्यूरी यह करीब वेकदमाटर की प्यूरी है और दाल दी है तो हम साथ ही साथ इतमे अपने मसाले भी दाल लेंगे सबसे पहले दाला है तो आदा जमसार नमक आदा चमच धनिया पाउडर आदा चमच लाल मिर्च चुटकी भर हल्डी एक चौथाई गरम मसाला और हम अपना मसाला अच्छे मसाला हमारा भून चुका है तेल इसमें छोड़ दिया है अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक बार और इसको भून लेंगे तो हैस देखें मसाला हमारा प्रॉपल भून चुका है तेल इसने सारा छोड़ दिया है टमाटर भी हमारा अच्छे से पक गया है बस इस पॉइंट पर आखिया हम इसमें अपनी भिंडी और प्याज जो हमने फ्राई कर लिए थे वो डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर दे तो हैस बिंडी हमारी अच्छे से मिक्स चुकी है बस हमें आप करना क्या है इसको पांच मिनिट के लिए डग देना je ताकि यो थोड़ा सा बिंडी में कच्छा बन और जो मसाले है वो सारे अच्छे से मिल जाएं अच्छे से मैशप हो जाएं तो आ पांच मिनट किने में इसको ढग देंगे तो गाइस पांच मिनट हो चुके हैं और देखे कितनी लाजवाब हमारी भिंडी लग रही है देखके इसको खाने का मन कर रहा है भिंडी हमारी पक भी चुकी अच्छे से तो चलिए अब एक बाद इसको चेक कर लेते हैं तो जी हाँ भिंडी भी मारी अच्छे से गल गई है आप इजिली इसको घर पर बना सकते हो और टेस्ट बिल्कुल रेश्टरेंट वाला अगर आपको रेसीपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और अगर अभी तरह आपने मैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर लेना क्यो